बच्चों, इस संख्या का वर्गमूल कैसे निकालें, बिल्कुल आसान तरीके से समझेंगे, इस video को पूरा देखें। बच्चों, वर्गमूल को कैसे लिखते हैं? अंडरूट से लिखते हैं। तो यहाँ पे क्या लेना है, दो नौ एक छः। और हम जानते हैं कि अंडरूट का मतलब क्या होता है, यानी अंडरूट को यदि गणित में लिखना है तो क्या लिखेंगे, यानी इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है घात एक बटे दो। ठीक है, ये तो इसका सिंबल हो गया, ये इसका मीनिंग हो गया। अब यहाँ पे कौन सा विधि काम में लेंगे, तो ये एक दो तीन चार, चार अंक की संख्या, यानी बड़ी संख्या है थोड़ी, तो भाग विधि काम में लेंगे। ठीक है, क्योंकि इस विधि से आपको एक ही एक या दो स्टेप में वर्गमूल मिल जाता है, जैसे कि अभी आप देखेंगे। अब भाग विधि ठीक है, समझ आ गया कि काम में लेना है, लेकिन इसमें स्टेप फर्स्ट क्या करेंगे, शुरुआत कैसे करेंगे, बिल्कुल सर आसान है। आप बनाएंगे दो दो अंकों का जोड़ा, कैसे, इस तीर के निशान के आगे में बढ़ते हुए एक दो एक दो, अंदर कितना आ गया उनतीस। इस संख्या के आधार पर हम एक संख्या का चुनाव करेंगे, ये संख्या लेंगे एक से लेकर नौ तक, जिसका खुद के साथ गुणा करने पर उनतीस से बढ़ाना। लगाओ दिमाग, तो भाई लगाया मैंने दिमाग, एक गुणा एक, दो गुणा दो, तीन गुणा तीन, चार गुणा चार, पाँच गुणा पाँच करते ही मैं इसके नज़दीक पहुंच गया। ठीक है, तो इसको मैंने ले लिया। ठीक है, ऐसे देखिए दिमाग से करना है काम। ठीक है, जिस संख्या को लेंगे एक बार यहाँ ऊपर लिखते जाएंगे, फिर अगले स्टेप में इसको जोड़ना होता है, इसको घटाना होता है। ऊपर से जो दो अंक हमने अंडरलाइन किए हैं उसको यहाँ नीचे ले आएंगे। दो अंक क्यों अंडरलाइन किए थे, ताकि हमें मालूम रहे कि इसमें दो अंक एक साथ लेकर चलना है। अब हमने क्या किया, देखिए संख्या लिया, गुणा किया, जोड़ा, घटाया। अब इन्हीं को वापस दोहराना है। कैसे, इसके साथ संख्या लेंगे, उसी का गुणा करेंगे कि चार सौ सोलह से बढ़ाना है। लगाओ दिमाग, तो मैं लेता हूँ चार और चार का गुणा करता हूँ, चार सौ सोलह और ये चार, किसको लिया, चार को, फिर घटाया जीरो आ गया। यह जो है ये आपका answer है, कितना आ रहा है, फिफ्टी फोर आ रहा है सर।